मुझे पता है आपको इस सिजन में पुखो ज्यादा हेर फोलो रहा है और आप चाहके भी अपने हेर फोल को कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को देने जारी हूँ एक बहुत ही बहती नाइट हेर ग्रोशिरम जो आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे यह नाइट हेर ग्रोशिरम आपके हेर फोल को कंट्रोल करने में मदद करेगा ना सिरफ हेर फोल को कंट्रोल करेगा बलकि आपके बालों को वापिस से उगाने में आपकी मदद कर सकता है आपके बालों को लंबा बनाने में आपकी मदद कर सकता है बहुत सारे लड़के लड़कियों का कहना होता है कि hair wash करने के बाद हमें बहुत ज़्यादा hair fall हो जाता है तो इस hair fall को control करने के लिए ये night hair grocery आपके मदद कर सकता है only three ingredients आपको use करने है three ingredients यानि आपकी तीन problem शोल कर सकते है hair fall की problem, regrowth की problem और आपकी hair length की problem हर किसी के लिए suitable हो सकता है लड़के लड़के और दोनों आप इसको लगा सकते है और जैसे कि मैंने बताया कि ये night hair grocery होगा आपको इसे night में लगाना पड़ेगा कैसे लगाना है, कि इन चीजों का ध्यान रखना है, कैसे बनाना है और कितने दिन के लिए आप इसको store करके रख सकते हैं ये सब बाते जानने के लिए आपको video end तक देखना है ध्यान से देखना है बिना skip कि ये देखना है ज्यादा बाते हम नहीं करते हैं, वीडियो हम स्टार्ट कर लेते हैं बमनोले मैं प्रल केंशन और भुषा क्या हे छो ये थिकीअ फ्लाकשित आपको क्या करना है एक पैन के अंदर अलह गिलांस पानी हम डालगे मैंने पहले ही इसको बना लिया है और एक चमच हम फ्लाक सीट डाल देंगे जो लड़किया ओनियोज नहीं कर सकते हैं जुनके ओनियोज नहीं होता है जैसे कि ओनियोज मेरा भो ज्यादा फैवरेट है क्योंकि ओनियोज में सल्फर होता है और सल्फर आपके हेर फोल को क्लिव बननेगा त्यक्ताब में हैं और आपके बालों को फुलका मोटा बनाने काम करें आपको क्या करना है जैसे आपको लगता है कि आपको जो अंदर जाग आ गये है प्रोपली तरीके से जितना उसको गाड़ा होना चाहिए वह गाड़ा हो गया है लगवक ये तो बड़े चमच फ्लैक्सीद का जाहिए जो हमें मिल चुका है अब आपको एक चमच जो हमने अदर का जूस निकाला था वो आप इसके अंदर डाल देंगे अब हम बात करते हैं कि आप अपने बालों की लेंद को कैसे इंकरीज कर सकते हैं याने मैं अपना सिक्रेट यहां पर बताऊंगी और वो है अलोविडा जयल हर एक वीडियो के नेचे कॉमेर्ण्स आते हैं कि आप अपना सिक्रेट नहीं बताते हैं जब की मैं आप लोगों को लग बग हर वीडियो में बताती हूं कि मेरे बाल लमबे हुए हैं अलोविरा जल लगाने से, दोबारा फिर से रिपीट कर रहे हूं कि मेरे बाल लंबे हुए हैं अलोविरा जल लगाने से, क्योंकि ये इतना अच्छा होता है आपके बालों के लिए, अगर आपकी ग्रोथ रुखे हुई है और आप लगातार अगर अलोविरा जल लगाते हैं तो तीनों ही इंग्रीडेंट को अच्छे से मिक्स कर लेना है उके इसके बाद बिना ओइलिंग के आप ये हेर ग्रोशिरम नहीं लगाएंगे मतलब कि इसके अंदर आपको ओईल भी डालना है एक चमच मैं यहां पर लूँगी ओलीव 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 ओल अजकर मेरा फैरेट प्रोग्लम मैं अधर आपको लगता है कि बाल बीच मेंसे चूटी जो पतली हो रही है लेकिन स्कल्प के ऊपर बहुत सारे बाल है और चोटी में बहुत पतले दिखते तो यानि भीकेज को घटाने में आपकी मादद करेगा अब आपको सारे इंगरिडेंट बिल्कुल अगर कांच का रहेगा तो यह और ज्यादा बेनेफीचिल होगा क्योंकि यह खराब नहीं होगा और आप डेफिनेटली इसको बिना किसी टैंजल के स्टोर कर पाएंगे इसके अंदर हम इसको फिल कर लेंगे तो यह है आपका नाई फिर ग्रोश श्रम इसकी कंसिस्टेंसी ब तो इसको कैसे लगाना है और रिख भाने का त्रीका क्या रहेगा आपको इसे अग्हार तो इसे आपव कर सकता, हम सिर्फ अपने स्कैल्प पिल गाएंगे क्योंकि यह जड़ों को पोशन देगा मजबूत बनाएगा अगर आपकी जड़े मजबूत होना शूर लोग गई ह तो आपका हेरफोल इंस्टेंटली रुख सकता है, तो बिल्कुल अच्छे से पूरी स्कैल्प के उपर इसे लगाना है, मसाज हम यहां पे नहीं करेंगे, बिल्कुल भी नहीं करेंगे, क्योंकि हेरफोल पहले ही है, अगर आप उपर से मसाज कर देंगे, तो और ज्यादा हे करेंदों, मसाज सबसी करेंगे अपने टैप करते हैं, जह पोर्ड़ेम क ऊच्छे में इस हेर ग्रोशरियुंस्कि प्रा के ही है, जए की बारे में आप लोगों को भी बहुत बार बता चुकी हूंatured से की हमउच्छे स्किन पे पार हुए शेक्छे आपको करते हैं आपके भी कुछ step होते हैं जिससे blood का flow हो जाता है और जो remedy आपने लगाई है वो अच्छे से penetrate होके आपके बालों की जड़ों में जाके उनको strong बनाती है pressure point जहां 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 पे भी मैं आप लोगों को दिखा रही हूं forehead के बीच में eyebrow के उपर या फिर आपकी head के आपके pressure points को आपको पांच मिनट के लिए प्रैस करना है आपको यह फाल्तु की चीज लगेगी लेकिन जब आप इसको करना शुरू कर देंगे ना देखिए एक बार में कुछ नहीं होता है जब आप इसको repeat and repeat करेंगे ना यानि pressure points को अगर आप हर रोज दबाते हैं तो आपके बालों में आपको जादू होता हुआ दिख सकता है यानि आपका hair fall रुखेगा आपके बाल हैल्दी बनेंगे आपकी regrowth हो जाएगी क्योंकि सारा कमाल हमारे blend circulation का होता है तो इनको दबाने के बाद हम लेंद भी अच्छी चाहिए लेंध पर भी हमें शाइन चाहिए तो यह night hair पर आपको रात में लगाना है सकल्प लगा के छोड़ देना है लेंध अब लेंध पर आपको आप जो ओल्यूज करते हैं उस यहां पर यहां पर यूज कर लेंगे जैसे कि मैं coconut oil उल्यूज करती ह तार हैगा न्यूटीशंस आपकी स्क्यम्ट के आंदर तक जाते जाएंगे और अगले दिन आप यहां तक आप बात करते हैं हमारे में कोश्टिन की कि आप इसको कैसे और किसी सोटर करके रख सकतэ है आप सेाफ दिन के लिए स्टॉर करके रख सकते हैं रेफ्रिज्रीटर के अंदर जब लगाना होगा आप इसको निकालेंगे नॉर्मल होने देंगे और फिर आप उसको अपनी सिर्फ स्काल्प पे लगाएंगे किपनी वार लगा सकते हैं वीक में आप जितनी भार बीजाब ही रोश करते हैं दो बार तीन बार उतने ही बार आपको यह अपने सिर्फ स्काल्प पर लगाना है लेकिन लेंथ आपको ऐसे ही नहीं चोड़नी है उस पे भी आपको ओईल लगाना है समझ महीं बात तो इस तरीके से आप इसको यूज कर सकते हैं ओली नहीं है तो आप यहां पे coconut oil आप यहां पे कास्ट रोइल का यूज भी कर सकते हैं तो आप इसको स्टोर किजिए गा आप इसको लगाईए गा जो भी जैसा भी feedback है वो में शाओ शेयर कर सकते हैं यह था आज का चोड़ा सा ब्यारा साथ वीडियो आशा करूंगे आप लोगों के लिए आप इसे आजन को शुप्राइब के रहां पिलकुर मज़ेगा मैं वेंचे नाइक्स वीडियो में तो दग लिए बत्रा पानी पे एंखुष एंखुष रखें बाई